विहाग नई पीढ़ी की जो कविता है, नए दौर की जो कविता है, उस कविता की सबसे न केवल मुखर लेकिन सबसे तापवान कविताओं के कवि हैं। देश पर दावा करती हुई कविताएँ ये बड़ी महत्वपूर्ण हैं और इस नए दौर में विहाग जैसे कवि ऐसी कविताओं को लेकर आए हैं जिससे बड़ी आश्वस्ति होती है। नमस्कार, मैं हूँ अवधेश त्रिपाठी और Nayi Dhara समीक्षा के इस नए अंक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं जिस पुस्तक की चर्चा कर रहा हूँ वो है विहाग वैभव का नया कविता संग्रह मोर्चे पर विदा गीत। मोर्चे पर विदा गीत संग्रह प्रकाशित होने के साथ ही काफ़ी चर्चा में रहा है। इस पर लगातार बातें हुई हैं और विहाग वैसे भी अपनी कविताओं के ज़रिए संग्रह आने के पहले भी हिंदी कविता की दुनिया में बड़ी पुरजोर दस्तक दे चुके थे। विहाग की कविताओं को अगर हम देखें तो दो तीन चीज़ें बड़ी महत्वपूर्ण हैं, दो तीन चीज़ें बड़ी विशिष्ट बनाती हैं उनकी कविताओं को। उसमें से एक चीज़ तो ये है कि हिंदी की युवा कविता जिस तरह से शब्दों की कारीगरी, कुछ खास अनुभवों के बार-बार प्रेक्षण और उन्हीं की अभिव्यक्ति में फंसी हुई थी, उसमें विहाग जैसे कवि बहुत स्पष्ट इरादे के साथ अपनी प्रतिबद्धता की घोषणा करते हैं। उनकी कविताएँ इसीलिए कहा जाए तो प्रचलित अर्थों में जो शब्दों की कारीगरी है उसमें नहीं जाती। वो पढ़ते हुए आपको शुरुआत में लग सकता है कि बड़ी सपाट सी कविताएँ हैं, एकदम सीधे-सीधे वक्तव्यों की तरह ये कविताएँ आ रही हैं, लेकिन ये वक्तव्य एक गहरे जीवन बोध, गहरे अनुभव और पीड़ा के ताप में तपाए हुए हैं। आमतौर पर कवि के लिए रास्ता क्या है, वो क्या चुने? तो अपने समय का जो माहौल है, उसके जो सवाल हैं, अपने समाज में जो कुछ दिख रहा है कि बदले जाने लायक है, उसके बारे में ही बात करेगा। तो सबसे पहला मसला ये होता है कि आखिर देश किसका है, किसके लिए। देश के बारे में कहा गया कि भाई देश एक इमेजिन्ड कम्युनिटी है, देश के बारे में और भी बहुत सारी धारणाएँ हैं, लेकिन अगर इसको बहुत कम शब्दों में कहा जाए तो देश की संपत्ति पर, देश की सत्ता पर जिनका हक होता है, देश के संसाधनों पर जिनका हक होता है, देश उन्हीं का है। तो देश पर ये दावा करना, जो लोग, जो समुदाय हाशिए पर ढकेल दिए गए, चाहे वे स्त्रियाँ हों, चाहे वे दलित हों, आदिवासी हों, अल्पसंख्यक हों, वगैरह वगैरह, जो भी हाशिए के समाज हैं, उनके लिए देश का वही मायने नहीं है जो बाकी मुख्य धारा के लोगों के लिए है। तो ऐसे में देश पर दावा करना, देश को अपना देश गढ़ने की कोशिश करना, ये विहाग की कविताओं की एक बड़ी मजबूत बात है। उनकी एक कविता ही है कि ये देश उनका है, जिसमें वे कह रहे हैं कि वे जो अधपके खेतों में धूप का सही ताप पहुंचाते हुए दह गए, वे जो बस्ती भर की प्यास की खातिर धरती में उतरे और पाताल में बह गए, वे जो हमारे लिए मिट्टी बनाते हुए, हमारे लिए बनाते हुए नया घर, नींव की मिट्टी की कमी महसूस कर खुद जवान इमारत की तरह ढह गए, ये देश उनका है। और फिर जिन लोगों ने ऐसे लोगों को हाशिए पर रखा हुआ है, उनके बारे में वो आखिरी में इस कविता में चेतावनी है कि तुम इस देश के बाशिंदे नहीं, तुम्हें इस देश से जाना होगा। ये देश उनका है जो धूप में दह गए, जो पाताल में बह गए, जो फांसी को गह गए। तो इस तरह की कविताएँ, देश पर दावा करती हुई कविताएँ, ये बड़ी महत्वपूर्ण हैं और इस नए दौर में विहाग जैसे कवि ऐसी कविताओं को लेकर आए हैं जिससे बड़ी आश्वस्ति होती है। दूसरे, ये देश पर दावे के अर्थ में ही है कि हमारे समय का जो पूरा विमर्श है, उस विमर्श के केंद्र में ईश्वर है। बहुत सारी बातें हैं जो ईश्वर के इर्द गिर्द कही जाती हैं, सुनी जाती हैं, मानी जाती हैं, समझी जाती हैं, लेकिन ईश्वर हर व्यक्ति का की अपनी कल्पना में कैसा है और ईश्वर को कैसा होना चाहिए, उसके बारे में एक कवि जब सोचता है तो उसका नज़रिया बहुत अलग हो जाता है। वह ईश्वर की कल्पना एक किसान के रूप में कर रहा है और जब ईश्वर किसान होगा या किसान ईश्वर है, तो ईश्वर के बारे में कहा गया कि वो सबका पालन करता है, अन्नदाता है और यह सब हमारे किसान करते हैं। तो क्या ईश्वर और किसान में कोई भेद है? लेकिन हम सब जानते हैं कि भेद है और कवि उसी पैराडॉक्स को, उसी अंतर्विरोध को, उसी असमाधा असमाधेय प्रश्न को पकड़ता है और वह कवि को किसान के रूप में परिकल्पित कर रहा है। सोचता है कि एक ऐसा अवतार होना चाहिए जैसे ईश्वर के तमाम अवतार हैं और दुनिया भर के धर्मों में आप देखेंगे तो ईश्वर की जो परिकल्पना है उनके अलग-अलग स्वरूप दिखाई पड़ते हैं। तो विहाग का ईश्वर जो है वो किसान होना चाहिए। ईश्वर से ये डिमांड है या ये हमसे डिमांड है कि हमारा किसान किसान ही ईश्वर होना चाहिए, इसके बारे में हम सोच सकते हैं। ये कविता बहुत गहराई तक ले जाती है इस प्रश्न को कि ईश्वर सेनानायक की तरह आया, न्यायाधीश की तरह आया, राजा की तरह आया, ज्ञानी की तरह आया और भी कई कई तरह से आया ईश्वर। पर जब इस समय की फसल में किसान होने की चुनौतियाँ मामा घास और करेम की तरह ऐसे फैल गई हैं कि उनकी जिजीविषा को पकड़ रही हैं चहुओर और उनका जीवित रह जाना एक बहादुर सफलता की तरह है, तो ऐसे में ईश्वर को किसान होकर आना चाहिए। मुझे लगता है, ब्रैकेट में है कि मुझे लगता है ईश्वर किसान होने से डरता है। वह जेल में, महल में, युद्ध में जैसे बार-बार लेता है अवतार, वैसे ही उसे अब की खेत में लेना चाहिए अवतार। ऐसे कि चार हाथों वाले उस अवतारी की देह मिट्टी से सनी हो इस तरह कि पसीने से चिपक कर उसकी देह का हिस्सा हो गई हो। बमुश्किल से उसकी काली चमड़िया ढक रही हो उसकी पसलियाँ, और उस चार हाथों वाले ईश्वर के एक हाथ में फरसा, दूसरे में हंसिया, तीसरे में मुट्ठी भर अनाज और चौथे में महाजन का दिया पर्चा। कितना रोमांचक होगा ईश्वर को ऐसे देखना। मुझे यकीन है ईश्वर महाजन का दिया पर्चा किसी दिव्य ज्ञान के स्रोत की तरह नहीं पढ़ेगा। वह उसे पढ़कर उदास हो जाएगा। फिर वह महसूस करेगा कि इस देश में ईश्वर होना किसान होने से कई गुना आसान है। सृष्टि के किसी कोने सचमुच ईश्वर कहीं है और वह अपने अस्तित्व को लेकर सचेत भी है, तो फिर अब समय आ गया है कि उसे अनाज बोना चाहिए, काटना चाहिए, रोना चाहिए, ईश्वर को किसान की तरह होना चाहिए।
ऐसी कविताएँ जो ईश्वर और किसान के बीच के इस पैराडॉक्स को रेखांकित करती है, बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरे, विहाग की कविताएँ स्मृतियों की कविताएँ भी हैं। वे जो दुख की स्मृतियाँ हैं और वो किसी व्यक्तिगत संताप, व्यक्तिगत दुख की बात नहीं है, वो सामूहिक दुख भी हैं, वो समाज के दुख भी हैं, वो प्रेम के दुख भी हैं और उन दुखों की जो स्मृतियाँ हैं, चाहे वो इनकी जो मशहूर कविता है, जिस कविता से के नाम पर उसके शीर्षक से संग्रह का नाम है मोर्चे पर विदा गीत, उसे आप पढ़ें या दूसरी कविताएँ पढ़ें, वो स्मृतियाँ एक तरह से हॉन्ट करती हैं, वो लगातार आती हैं अपने वजूद को जनाती हुई और कहती हैं कि मुझसे पार पाना मुश्किल है। विहाग उन स्मृतियों को दर्ज करते हैं और ज़ाहिर सी बात है कि ऐसा करने के क्रम में एक कवि बहुत लहूलुहान भी होता है। वह उन स्मृतियों के साथ एक युद्ध लड़ रहा होता है, उन्हें पालने की, उन्हें ढालने की कोशिश कर रहा होता है। तो ऐसी स्मृतियाँ बड़ी कटु स्मृतियाँ भी हो सकती हैं, वे सारी स्मृतियाँ भी विहाग की कविताओं में आती हैं। इसके अलावा जो एक और बात बड़ी महत्वपूर्ण मुझे लगती है विहाग की कविताओं में, वो है विहाग लाग लपेट के साथ बात नहीं करते, वे बिंबों का कोई घटाटोप नहीं रचते, वे किन्हीं रूपकों को सामने खड़ा करके उसके पीछे यथार्थ को छिपाना नहीं चाहते। वे रूपक ले आते हैं, ऐसा नहीं है कि उनकी कविताएँ रूपक से परे हैं या रूपकों का इस्तेमाल नहीं है, लेकिन वे रूपक ऐसे सटीक और झीने हैं कि यथार्थ उनके भीतर से बहुत स्पष्ट ढंग से झलमलाता हुआ दिखाई पड़ता है। इसलिए विहाग नई पीढ़ी की जो कविता है, नए दौर की जो कविता है, उस कविता की सबसे न केवल मुखर लेकिन सबसे तापवान कविताओं के कवि हैं और इस संग्रह को जरूर पढ़ा जाना चाहिए। ये हिंदी कविता की जो नई दिशा है उसकी ओर संकेत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि विहाग के आने वाले संग्रह जो होंगे वो इस दिशा को और आगे ले जाएँगे। बहुत बहुत धन्यवाद।